हेलो नमस्कार सिलाख रिजिन मूटिक में आपका सवागत है आज हम एक बेवी टोप बनाएंगे यह हमारा कपड़ा है यह 12-13 साल की बेवी का टोप है जर्व लटकी गर्ल्स वगैरा का टोप है ठीक है यह हमारा कपड़ा है फैरे इस कपड़े को मैं ऐसे खुल लेंगे इसके उल्टी तया बनाएंगे ऐसे वह भी रिसीता है ऐसे मिला देंगे इसको उपपर की चोली अलग लेंगे चोली लेंगे हम बारा लेंगे यह यह आसे उपपर से एस बारा इंच लेंगे ग्यारत तयार बचेगा ठीक है अब इसको रखने का थोड़ा सत्रीका बदलेंगे ऐसे एक रखने कुला इसे हो तो अब यहां दो इंच छोड़ेंगे कबड़ा यह हमारा बटन पट्टी के लिए है देखिए दो इंच है यह है यह है यह हमारा बटन पट्टी के लिए यहां पे लेंगे हम तीरा साड एछे मुठ डेलेंगे साड साथ यहां यहां डेड़ इंच की हम जो गोलाई करेंगे चटाई करेंगे उसके लिए अब हम लेंगे इस पर चाती साड इच्छे है और हम लेंगे आठ इंच थोड़ा सा फ्री बनाएंगे आठ और एक यहां पे हम खमर लेंगे साथ और ज्यादा से ज्यादा लेंगे आठ इसको मिला देएंगे अ अब यहां पे निसान लगाएंगे इसमें गोलाई करेंगे स्लीव लेस आइए आगे की छटाईस में नहीं करेंगे ठीक है अब यहां पे लेंगे हम डेड़ेंगे इसका पर लेंगे हां सवातीन आइसे मिला देएंगे अब पकटी कुरों देखें अब नेक यह तो हमारा इंच बैक का लेंगे यहां पर दो इंच यह हमारा बैक है वो या यह है फ्रन्ट फ्रन्ट लेंगे यहां पर हम साढ़े तीन इंच तयार बजेगा हमारा अच्छ पूल आई यहां से शुरू करेंगे ऐसे यहां तक तो अब हमारी बटन पट्टी तेयार होएगी न अब यह जो हमारा कप्डा है वो बचा हुआ है इस कप्रे को हम डबल कर लेंगे इस तरह हैं तो अब आई आए इसे मैंने इस कप्रे कर देंगे जो यह है हमारा इस से अब डबल लें इस कप्रे को यहां फोल्ड करेंगे जो इस तरह से तरह हैं अब देखना जितना यह है इतना ही यहाँ पे एक्स्ट्रा क्योंकि हमें प्लेटे डालने हैं इसमें अब उमारा एक्स्ट्रा क्यों काट लेंगे अब देखें यह कटके हुगया त्यार अब यहाँ इसको अलग करेंगे यह एक आगे का पार्ट है और एक पिछी का ठीक है इन दोनों को बिल्कुल अलग अलग करेंगे अब यह दो पार्ट होगे है हमारे यह तो कुमारे बैक के साथ में है एक पैक और एक फ्रंट के साथ में यह देखो सलीव लैस सही तो मैंने आपको बताए गिया था तो यहां पर जो यह एक फ्रंट अपता है इसकी प्लेट बनेंगी चुनटे रलेंगी इसके अंदर और फिर यह देखिए इसकी लुक बनेगी यह हम शुरू कर रहे हैं देखिए यह हमारा फ्रंट पार्ट अब इसको फोल्ड करेंगे फोल्ड कैसे करेंगे यह अमने कट लगा रखी है इससे मैं पता चल जाएगा हमें यहां तक फोल्ड करना है यह पहले इसको ऐसे बटन पत्ती की चोड़ा होती न उसके हिसाब से यहां पर शिलाई लगाएंगे देखिए ठीक है लगे ऐसे ही जो हमारा दूसरा पार्ट है इस पर लगा लेंगे अब दोनों पर हमने शिलाई लगा दी जो बटन पत्ती वाड़ी है यह सिलाई हमारी कम्प्रीट हो चुकी है अब इसके उपर ऐसे रखके और शिलाई लगाएंगे इसके उपर रखेंगे और शिलाई यहां लगाएंगे यह उपर चोड़ेंगे इससे लगेगा कि हमारे बटन लगेंगे ना तो हां बैया अलग से दिख रहा है कि यहां बटन लगे हुए है देखिए सिर्फ दो इंच का खुला चोड़ेंगे यहां पर ठीक है थोड़ा सा फिर वार्पीस ले गए आएंगे यहां तक यह उपर है अब इसके उपर हमने चुलुनट बनानी है यह हमारा जो कपड़ा ना इसकी प्लेट्स डाल देंगे दो इंच तक यहां निडालेंगे यहां सिलाई के लिए है जो डेड़ इंच है इस पर हम तुनट निडालते हैं इसमें हम ऐसे सीधी दी सिलाई लगाएंगे ऐसे यहां से हम छोटी छोटी दी तुनटी शुरू करेंगे प्लेट्स ठीक है एसे हमने डबल कपड़ा लिया है तो उसके हिसाब से हमारा कपड़ा कंप्लिट हो जाएगा थोड़ा सा गैप देंगे बिल्कुल टच में नहीं करेंगे प्लेट्स को थोड़ा सा गैप देंगे ऐसे वोक्स थोड़ा सा बड़ाशा दिकिएगा इसलिए देखिए ऐसे इतना गैप उसमें रखा है इतना ही इसमें भी रखना है देखिए इकवल इकवल है ना गैप तो ऐसे ही गैप रखते जाएंगे और शिलाई लगाते जाएंगे ऐसे अराम से लगाएं इस चलाई कोई जल्दवाजी नहीं है बोक्स बनाने है यह जैसे कि में प्लेट्स वाले ठीक है इसमें पूरे में ऐसे डाल लेंगे ठीक है डल देखिए प्लेट्स अब एक सिलाई लगा देंगे ऐसे इसको सिंदा करेंगे इस तरफ उपर की तरफ और यहां पे उपर वाले कपड़े पे सेंट्र बॉयंट चलाई लगाएंगे कम्प्रिय एसे ही दूसरा पार्ट है वाला है तो फृरंट हमने इसमें प्लेट्स दाल दी हैं इसकी शिलाएं करेंगे दूसरी साइड से भी ऐसे ही तीरे की सिलाई कर लेंगे अब यह मने च्यार भाई च्यार का कटा है देखें चार और इस तरह भी चार अब इस पर हम जेब की कटिंग करेंगे एक जेब बनाएंगे और यहां पर एक इंच की यहां एक इंच और यह गोलाई जहां पर मिलानी है देखें यहां नमारा एक इंच तो इसको ऐसे मिलाएंगे यह हमारी जेब की कटिंग होगी यह है यह हमारी हमने पेस्ट कर लिया इसको जेब को और इस पेंसिलाई लगाएंगे ऐसे करके इसको फिर निचे से ऐसे फोल्ड कर लेंगे इसको देखें ठीक है को निकल गया है इसका कोर्णर थोड़ा सा मुट्टा उख्या कर लेंगे अब यहां सी कोर्णर ऐसे झाल कर दो है ग्री अपर पिर यहां यह असे इसको भी अमने को जितके करना ना इची वो गया ना इची जो एश्टा कप्ड़ा है इसको हम निकाल देंगे देखिए यहाई साइड सी काटे हैं तो यह कट जाएगा मारा कप्ड़ा यह मने काटना नहीं है योगपर का है इसको लगाएंगे अब हम अपने फ्रंट पे और लेफ्ट साइड में लगाएंगे यह हमारा जो प्रोप है फ्रोप फ्रोप इसको ऐसे खूल देंगे यू करके यह हमारा लेफ्ट बनेंगे लगाना कैसी है यह जो मुट्टे की छटाई होती है इसके सेंटर में लगाना होता है ऐसे इसकी साइड बिल्कुल सीद में और जो यह एरिया है यह यहां से यहां तक इसके बिल्कुल बीच में लगाएंगे ज्यादा बटन साइड में जाएगा यह ठीक है अब इसको देखेंगे कई अब यह ठीक है सिलाई लगाएंगे इसके उपर हम ऐसे पर एक पैर की लगा लू चाहे चाहे लगा लो सेंटर की जैसे आपको कंफर्टेबल लगे न उसी तरह से कर ली ना मैं एक पैर की लगा लें यह आपर जो हमने पहले इसे नहीं लगा रखी थी ना उसके उपर से लगाएंगे लग से दिख रहा है यह आपर एकवल एकवल है न श्टेंस तो हां मतलब यह सही लग रही है हमारी जेब कप्री को एक वल करें अब दो बारा हम यह बिल्कुल जो कोर्नर है तो ना बिल्कुल कोना यह इसके उपर से शिलाई लगाएंगे अब एक पैर निच्छे चलेगा और एक पैर हमारा तच में चलेगा है कि लिए ठीक है देखें यह हमारी जेब हो गई है कप्रीट अब हम रेब की पट्टी लगाएंगे हमारे नैक पे और हमारे साइड में मुड्डे पे अब हमारे नैक पे लगाएंगे यह पौने दो इंच की है ठीक है डेड पौने दो इंच दो इंच उतनी हम ले सकते ही ज्यादा भी नहीं अद्य खम भी नहीं अब अब नैक पे लगाएंगे देखेंगे यह यह हमा नैक है और यहाँ से शुरू करेंगे इसके अपर हम हम है raises कोति ऐसको सीड़ी साइड में ले के आएंगी ऑपन ले अज अब लेके आएंगे पर से लेकर उपर से लेकर लगानी कैसे है यद को सो फोलड करेंगे थोडा सा इस त्रह फोल्ड कर आप इसको लगाए देखे इसके उपर बिल्कुल मिला देंगे जो यह मारी बटन पट्टी है ऐसे और यहाँ यह मारा नेक है ना देखे इससी दी साइड है और यह उल्टी-उल्टी साइड से मैंने शुरू किया इसको आप अच्छे से देख लेना आप द workflow को खीचेंगे हलका साथ उपर वाले को अराम से रखेंगे जो हमारी पट्टी है ना इसको अराम से रखते चले जाएंगे और निचे वाले को थीचते दिने जाएंगे ठीक है यह हमने पट्टी को लगा दिया है देखिए अब इसको यह बीच में नहीं यहां पर कट लगा लिए जो गोलाई थी ना हमारी इसमें मैंने कट लगा लिए अब इसको ऐसे थोड़ा सा यूड़ परके ऐसे सिल लगाएंगे ठीक है इसी दी साइड में ऐसे को तो पूल यह पट्टी पर ऐसे ही सिलाई लगाएंगे ठीक है पूर्य घेर में ऐसे ही लगा देगे देखिए हमने गले पर पटी लगा दी यह मुट्डे पर भी लगा दी है ऐसे ही दोन्यों साइड में यह हमारी जेव वाली पट्टी है अब हमारा रह गया काम फिटिंग लगाएंगे तोटा करके इसको फिटिंग लगा करेंगे और निची से फोल्ड करेंगे ठीक है फिटिंग के लिए हम इसको ऐसे जो मने निशाल लगाए ना इसी से दोनों साइड में इसी तरह ऐसे फिटिंग लगाएंगे ठीक है दोनों साइड से हमने देखे फिटिंग लगा ली है अब निच्जे से फोल्ड करेंगे यहां से हम इसको फोल्ड करेंगे एक पर ठीक है सिर्फ इतना साइड फोल्ड करेंगे पर पूरी निया थे हिसी लगाएंगे यह हो गया हमारा टोपसील के तयार उमेद है आप सबको पसंद आया होगा थैंक्यू